नमस्कार साथियों, UPSC current affairs programme में आप सबका स्वागत है। मेरा नाम दीपांश है और इस वक्त की अपडेट में हम जानेंगे क्या Starlink भारत आएगा। साथियों, ऐसा अनुमान है कि Starlink जल्दी भारत में अपनी सेवाएं शुरू करेगा। एक रिपोर्ट के अनुसार दूरसंचार विभाग की 20 सितंबर 2023 को एक बैठक होने की संभावना है। इस बैठक में यह तय किया जाएगा कि Starlink को भारत में काम करने की अनुमति दी जाए या नहीं। सिर्फ Starlink ही नहीं, Airtel और Jio भी भारत में सैटेलाइट इंटरनेट शुरू करने के प्रयास में हैं। हालांकि कंपनी ने वर्ष 2021 में भारत के दूरसंचार नियामक प्राधिकरण से ब्रॉडबैंड सेवाओं को डिलीवर करने के लिए मंजूरी मांगी थी। गौरतलब है कि फिलहाल कोई लॉन्च तिथि या मूल्य निर्धारण की योजना नहीं है। दोस्तों, आपको बताते चलें कि Starlink Elon Musk द्वारा स्थापित कंपनी स्पेसएक्स की एक परियोजना है। स्पेसएक्स का पहला Starlink मिशन 24 मई 2019 को लॉन्च किया गया था, जिसमें 60 उपग्रह शामिल थे। यह उपग्रहों का एक समूह जो नेटवर्क लो अर्थ ऑर्बिट में पृथ्वी की सतह से 550 किलोमीटर ऊपर संचालित होता है। यह फोर फेज्ड एरे एंटीना, एकल सौर एरे, आयन प्रणोदन प्रणाली, नेविगेशन सेंसर और मलबा ट्रैकिंग प्रणाली से सुसज्जित है। दोस्तों, इस परियोजना का लक्ष्य हाई स्पीड इंटरनेट सेवा प्रदान करना है जो मौजूदा विकल्पों की तुलना में तेज, सस्ती और अधिक विश्वसनीय हो सकती है। बता दें कि जब किसी इंटरनेट सिग्नल को पृथ्वी से भेजा जाता है तो Starlink समूह में से एक उपग्रह इसे रिसीव करता है और फिर नेटवर्क में शामिल अन्य उपग्रहों के साथ साझा करता है। इसके बाद सिग्नल जब सबसे लक्षित उपग्रह तक पहुंच जाता है तो इसे एक राउंड रिसीवर तक भेज दिया जाता है। साथियों, Starlink उपग्रह लेजर प्रकाश का उपयोग करते हुए एक दूसरे से संचार करते हैं। फोर फेज्ड एरे एंटीना से उपग्रह कम समय में ही बड़ी मात्रा में डाटा का स्थानांतरण कर सकते हैं, जबकि इनबिल्ट नेविगेशन सेंसर सटीक इंटरनेट डेटा ट्रांसफर के लिए उपग्रहों को ऊंचाई की जानकारी प्रदान करते हैं। Starlink उपग्रह की कक्षा एलईओ में स्थित होने के कारण डेटा ट्रांसफर प्रक्रिया में काफी कम समय लगता है। आयन प्रणोदक उपग्रहों को कक्षा में ले जाने, संचालन करने और उसके जीवन काल की समाप्ति पर डी ऑर्बिट करने में मदद करते हैं।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.